आज हम देखेंगे ओपन सोर्स में कंट्रीब्यूट करते कैसे हैं, कितने सारे स्टेप्स होते हैं, क्या-क्या रिमोट जॉब होती है, क्या मेरी अपॉर्चुनिटीज हैं और एक्चुअल में हम कंट्रीब्यूट करेंगे कैसे, और मैं जो जॉब कर रहा हूं उससे अलग है या फिर वही सब चीजें हैं। ये सारी चीजें मैं आज इस वीडियो में जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर कर दूंगा। सबसे पहले ओपन सोर्स होता क्या है। देखो, आप अपने डेवलपमेंट में बहुत सारी लाइब्रेरीज यूज कर रहे होगे, जैसे जोदा, जेसन, बहुत सारी आप लाइब्रेरी यूज करते हो अपने काम को इजी करने के लिए। अभी ये लाइब्रेरीज नंबर ऑफ डेवलपर्स ने बनाई है, जैसे कोई बारह मेंबर की टीम है, कोई चौदह मेंबर की टीम है। ये सारी लाइब्रेरी ओपन सोर्स है। ओपन सोर्स कहने का मतलब है या तो इनकी जो लाइब्रेरीज है या तो वो बिट बकेट पे, गिटलैब पे या फिर गिटहब पे अवेलेबल है, इनका सोर्स कोड आप देख सकते हो। कुछ प्रोजेक्ट ऐसे होते हैं उनका कंप्लीट सोर्स कोड अवेलेबल नहीं होता, जैसे ट्विटर, और कुछ ऐसे होते हैं जिनका कंप्लीट सोर्स कोड अवेलेबल होता है। ये बात क्लियर है कि पूरा ओपन सोर्स है क्या? कुछ नहीं है, सिर्फ ओपन सोर्स प्रोजेक्ट है जो लोगों ने प्रोवाइड करवा रखे हैं तुम्हारे यूज के लिए। अब उनमें हम कैसे कंट्रीब्यूट करेंगे वो मैं आप देखो आपको अभी बताता हूं। देखो, अब जैसे एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, मैंने एक पीडीएफ ले रखी है, यहाँ पे मैंने एक पूरा यूआरएल दे रखा है। ओके, ये प्रोजेक्ट जैसे ही आप ओपन करोगे आपको एक रिपोजिटरी मिलेगी जो मैंने क्रिएट कर रखी है ओपन सोर्स कंट्रीब्यूशन के नाम से। ओके, ये मैंने कंट्रीब्यूट ओपन सोर्स कंट्रीब्यूशन के नाम से क्रिएट कर रखी है। अब जैसे ही आप किसी भी एक रिपोजिटरी में जाओगे, जैसे ही आप एक किसी भी रिपोजिटरी में जाओगे, जैसे आपको मान लो जोधा टाइम में कुछ इश्यूज हैं वो फिक्स करने हैं, ठीक है, आपको कंट्रीब्यूट करना है, तो आपको ये टैब दिखेगा यहाँ पे इश्यूज। इश्यूज में बहुत सारे ओपन टैब्स होंगे, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है ओपन, यहाँ पे फिल्टर आप लगा सकते हो, यहाँ फिल्टर आप लगा सकते हो, इश्यूज ओपन कर सकते हो, लेबल कर सकते हो। अब ये क्या कह रहा है, एक इशू है यहाँ पे, else statement is missing, else statement is missing. अब ये कहां पे मिसिंग है, control flow dot Java file में। कंट्रोल फ्लो डिस्क्रिप्शन में लिख रहा है कि control flow dot Java file में, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मेरा पहला काम, ये किसी और की रिपोजिटरी है, मुझे इस रिपोजिटरी में चेंज करना अलाउड नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं इस रिपोजिटरी पे जाऊंगा और इसको रिपोजिटरी को मैं अपनी रिपोजिटरी में रखूंगा, मतलब अपने अकाउंट में रखूंगा, तो मैं इसको फॉक कर दूंगा। जब भी मैं इस रिपोजिटरी को फॉक करूंगा तो जस्ट क्लोन बन जाएगा उस रिपोजिटरी का मेरे अकाउंट में। तो मैंने क्या किया, ओके मैं ये नाम रख रहा हूं और मैं इसको क्रिएट फॉक कर दूंगा। इस रिपोजिटरी का डिट्टो कॉपी मेरे अकाउंट में बन चुका है, इस रिपोजिटरी का डिट्टो कॉपी मेरे अकाउंट में बन चुका है। मैं दिखाता हूं आपको कि अगर मैं अपनी प्रोफाइल में जाऊंगा और मैं कहूंगा कि क्या-क्या मेरी रिपोजिटरीज हैं, मैंने बोला कि प्रोफाइल क्या-क्या मेरी रिपोजिटरीज हैं, तो यहां पे दिख रहा होगा जोधा टाइम, ओके, जैसे कि मैं इसमें कंट्रीब्यूट कर रहा था, ये मैंने आपके लिए बनाया है कि ओपन सोर्स कंट्रीब्यूशन, ये आ गया, ठीक है। अब मुझे इसमें चेंजेस करने हैं, तो मैंने ये खोला, ठीक है। अब मैंने ये किसी और की है, मैंने वो रिपोजिटरी फोक की है, ये ध्यान रखना बस, ठीक है। अब मैंने इस रिपोजिटरी को ओपन किया, मैंने अब इस रिपोजिटरी को ओपन किया, ये जैसे ही रिपोजिटरी ओपन होगी और मुझे जैसे ही मिलेगा लिंक, मैं कोड पे क्लिक करूंगा और ये यूआरएल जो है मैं इसको कॉपी कर लूंगा।
अब मैंने क्या करना है, मैंने अपने किसी भी एक डायरेक्टरी में जाना है, मैंने किसी भी एक डायरेक्टरी में जाना है। लेट सपोज मैं डेस्कटॉप और दिस पीसी, मैं जाता हूँ डी में और यहाँ पे मैं कहता हूँ कि ओपन टर्मिनल या फिर शो मोर ऑप्शन और गिट बैश। इसके लिए गिट जरूरी है, ठीक है। तो मैं कहूँगा गिट क्लोन और गिट क्लोन, और जो भी मैंने यूआरएल ले रखा है उसको मैं पेस्ट कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है। मैंने पेस्ट किया, ये प्रोजेक्ट क्लोन होना स्टार्ट हो जाएगा, बहुत अच्छी चीज़ है, क्लोन हो चुका है। मैं इंटेलीजे ओपन करूंगा और मैं इससे बोलूंगा कि एक प्रोजेक्ट मुझे ओपन करना है, मुझे एक प्रोजेक्ट ओपन करना है, ठीक है। और मुझे वो प्रोजेक्ट कहाँ पे ओपन करना है, इन डी फाइल, ये मेरी सी फाइल है, मैं डी में जाऊंगा, मैं डी में जाऊंगा और मैंने कहा open source contribution control flow और इसको मैं ओपन कर लूंगा। Trust this project, trust this project, okay. अब ये प्रोजेक्ट मेरा ओपन हो चुका है। वहां पे हमने देखा था कि इशू क्या था, वहां पे हमने देखा था इशू क्या था कि control dot control flow dot Java file में एक इशू आ रहा था, right. Control dot Java file में एक इशू आ रहा था, क्या इशू आ रहा था कि एल्स स्टेटमेंट मिसिंग था, ओके। तो मैं इसको खोलूंगा control dot flow dot Java file में, ये एल्स स्टेटमेंट एक मिसिंग है यहाँ पे इस फाइल में, राइट। तो ये एक एरर है। मैं क्या करूंगा, मैं इसको फिक्स करने के लिए मैंने कोई भी एक एसओपी उठाया, जस्ट एन एग्जांपल, ओके। आपको जब भी आप किसी भी कंट्रीब्यूट में कंट्रीब्यूट करोगे, किसी भी ओपन सोर्स में कंट्रीब्यूट करोगे, आपको वो सारी चीजें पढ़नी है डिस्क्रिप्शन में उनके इश्यूज के, किस हिसाब से आपको कोड करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बोल दिया कि आ, अगर इस पूरे का कोड को मैं देखूं, जरूरी नहीं है आपको पूरा कोड बेस पता होना चाहिए कंट्रीब्यूट करने के लिए, जिस इशू को आप देख रहे हो वो इशू आपको पता होना चाहिए। मैंने बोला कि ए इक्वल्स टू टेन है, ये कंडीशन ए इक्वल्स टू टेन के लिए चल रही है, तो एल्स मेरा जो चलेगा वो चलेगा ए, यहाँ पे A not equal to not equal to ten, perfect, इसके लिए चल रहा है। अब ये मेरा क्या हुआ, अब ये मेरा इशू फिक्स हो गया, ये मेरा इशू फिक्स हो गया। अब मैं यहां से करूंगा, मैं इसको लूंगा, इशू फिक्स हो गया मेरा। अब ये आ, मेरा इशू जो था, अब मुझे कमिट करना है, फिर इसकी मुझे पुल रिक्वेस्ट बनानी है। देखो आपका काम पुल रिक्वेस्ट तक खत्म हो जाएगा। आप क्या करो, सीधे कमिट में जाते हैं, हम यहाँ से कमिट करते हैं और मैं यहाँ से लिख देता हूँ इशू, आप एक कोई अच्छा सा कमिट मैसेज लिख देना, issue fix in control in control flow, okay. मैं लिख दूं in control flow dot Java file, in control flow dot Java file, okay. अब मैंने कहा ओके, मैंने कमिट किया, मैं कमिट एंड पुश करता हूं, ठीक है, एनीवे कमिट एंड पुश, और ये पुश कर दिया मैंने, मेरे चेंजेस आ चुके हैं। अब आप बोलोगे भैया चेंजेस कैसे आ चुके हैं, अब हम पुल रिक्वेस्ट कैसे करेंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, हम सारी चीजें अभी देखेंगे। अब ये सारे जितने भी स्टेप्स मैं यहाँ पे कर रहा हूँ वो मैंने सारे पीडीएफ में मेंशन कर दिए। देखो यहाँ पे मैसेज आ गया, पोस्ट हो चुका है। अब जैसे ही आप अपनी रिपोजिटरी देखोगे, जैसे ही आप अपनी रिपोजिटरी देखोगे तो एक बार हम इसको क्या करते हैं, इसको हम रिफ्रेश कर लेते हैं, फिर मैं आपको चेंजेस दिखाता हूँ। ये आपकी कंट्रोल फ्लो, ये आपकी वाली रिपोजिटरी थी, हम कंट्रोल फ्लो में गए, एसआरसी में गए, हमने फिक्स जहां पे किया था हम उसी फोल्डर पे जाएंगे, हम कंट्रोल एंड स्विच पे जा रहे हैं और हम कंट्रोल फ्लो पे जा रहे हैं। अब ये आपने चेंज कर दिया, ये यहाँ पे आ गया। अब आपको क्या करना है, आपको एक पुल रिक्वेस्ट करनी है। आपने एक पुल रिक्वेस्ट कर दी, क्रिएट न्यू पुल रिक्वेस्ट करेंगे, क्रिएट न्यू पुल रिक्वेस्ट करेंगे। अब आपको क्या करना है, देखो पुल रिक्वेस्ट कैसे काम करती है। आप दूसरे बंदे से कह रहे हो कि मैंने चेंजेस कर दिए हैं, इसको आप पुल कर लो, मतलब अपनी ब्रांच में मर्ज कर दो। और वो लोग क्या करेंगे कि देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, genie Ashwani open source, right, ये आपकी ब्रांच का नाम आ रहा है ओपन सोर्स, ओके। अब आप पुश किस में कर रहे हो, मतलब पुल किस में कर रहे हो, बोल किसे रहे हो लेने के लिए चेंजेस, आप बोल रहे हो अश्विनी जीरो फाइव सिक्स, जहां से आपने इस पूरी, इस पूरी ओपन सोर्स वाली प्रोजेक्ट को आपने फोक किया था, मतलब क्लोन किया था, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा कि ठीक है, अब यहाँ पे ये रहा, मैंने ये फिक्स कर दिया है। अब मैं कहूंगा क्रिएट पुल रिक्वेस्ट, यहाँ पे इशू फिक्स है, इशू फिक्स, ये जो आप कमिट मैसेज डालोगे वो यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे आप कर दोगे dot Java file, create pull request कर दोगे। जैसे ही आपने बटन दबाया क्रिएट पुल रिक्वेस्ट, आपके जो भी प्रोजेक्ट ओनर होगा, जो भी डेवलपर होगा, उसको पर्टिकुलर एक पुल रिक्वेस्ट का मैसेज जाएगा, उसको ईमेल जाएगा कि, कि भाई किसी ने आपको रिक्वेस्ट की है, आप इस चेंजेस को रिव्यू करो और मर्ज कर लो। अगर आपके चेंजेस परफेक्ट होंगे, फाइन होंगे, तो वो चेंजेस मर्ज कर लेगा। अब लेट सपोज आपको किसी रियल टाइम प्रोजेक्ट में कंक्लूड करना है, यानी कि अपना कोड डालना है। तो देखो एक ये प्रोजेक्ट है, जेसन लाइब्रेरी है ये, ठीक है, जावा की जेसन लाइब्रेरी है। यहाँ पे मैं इश्यूज देखूं, ठीक है, ये बहुत सारे डेवलपर यूज करते हैं इस लाइब्रेरी को। अब इसमें देखो बहुत सारे इश्यूज ओपन है, जैसे हमने इश्यूज बनाए थे जे लिंक, स्टैक ओवरफ्लो, है ना, वैन ट्रांसफॉर्म। आप जो ओपन इश्यूज है उनको क्लिक करके देखोगे और वहीं से क्या क्या इश्यूज हैं, कोड की कैसे कोड करेंगे, वो सारी चीजें आप देखोगे। और ये देख के कि हाँ किसी को असाइन है या नहीं है, अभी देखूंगा मैं not anyone not assign, right. आप सीधे लाइब्रेरी पे जाना, मतलब इस कोड बेस पे जाना और इसके जो कोड बेस है उसको फोक करना। ऑलरेडी 2.5 के लोग कर चुके हैं और वो आपके अकाउंट में आ जाएगी। और ये सारे स्टेप्स मैंने इस पूरी एक पीडीएफ में दे रखे हैं कि आप क्या क्या करोगे, कि लाइब्रेरी पे जाओगे, मतलब कोड बेस पे जाओगे, एक्सप्लोर करोगे इशू को, navigate to the issue section, read description, क्योंकि इशू को पढ़ना है आपको क्या है, फोक करोगे लाइब्रेरी को, क्लोन your फोक, यानी कि जो आपने लाइब्रेरी मतलब जो आपने कोड फोक किया है उसको आप अपने प्रोजेक्ट मतलब अपने कंप्यूटर में डालोगे, make changes, test your changes and commit and push. अब क्रिएट अ पुल रिक्वेस्ट, यानी कि पीआर कर दोगे। बस यही था आपका पूरा ओपन सोर्स। अगर आपकी स्किल्स अच्छी हैं और आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हो तो वो किसी को मना नहीं करते, आप सब कोई भी कंट्रीब्यूट कर सकता है।
बट एक शर्त है कि जितने भी आपका कोड लिखा होगा वो उनके पैरामीटर्स को अलाउ कर रहा होगा, उनके पैरामीटर्स के दौरान ही लिखा गया होगा पूरा कोड। ये है पूरा ओपन सोर्स, और कुछ नहीं करना, बहुत ही इजी चीज है, इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आप कर सकते हो। और ऐसा बहुत बार होता है कि उनको आपका कोड पसंद आता है, आप बार बार कंट्रीब्यूट कर रहे हो तो they can offer you a job. That's why लोगों की रिमोट जॉब लगती है। ओके, बात समझ में आती है? अगर इस प्रोजेक्ट से, इस पूरी वीडियो से आपकी हेल्प हुई हो तो let me know in comment section आपको क्या अच्छा लगा। अगर हेल्प हुई है, वीडियो अच्छी लगी है तो do hit the like button and do subscribe. मैं मिलता हूं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.